हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संतोष कुमार और आप देख रहे हैं TECHNICAL NEWSCAST Hindi channel. मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज हम Seagate external hard drive का tool kit application के बारे में देखते हैं। मुझे कमेंट सेक्शन में भी पूछा गया था इसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो बनाने के लिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, पास में जो घंटी बटन है, बेल आइकन है, उसे भी दबा दीजिए। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों, पहले हम हार्ड ड्राइव के फाइल सिस्टम format को देखते हैं। तो एक है NTFS new technology file system, ये विंडोज ओएस के साथ कंपैटिबल है। दूसरा जो है HFS plus hierarchical file system plus, ये एप्पल मैक ओएस के साथ कंपैटिबल है। अगर आप NTFS formatted hard drive को एप्पल मैक ओएस के सिस्टम के साथ कनेक्ट करेंगे तो वहां पे आप डाटा को रीड कर पाएंगे, लेकिन डाटा को राइट नहीं कर पाएंगे। अगर आप HFS formatted hard drive को विंडोज ओएस के सिस्टम के साथ कनेक्ट करेंगे तो वहां पे आप डाटा को रीड भी नहीं कर पाएंगे, डाटा को राइट भी नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह का जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन है ex FAT file system, extended file allocation table. ये जो फाइल सिस्टम है विंडोज ओएस के साथ भी कंपैटिबल है, उस तरफ एप्पल मैक ओएस के साथ भी कंपैटिबल है। इसलिए जब आप हार्ड ड्राइव को परचेज करते हैं तो वो प्री फॉर्मेटेड में ex FAT file system में ही होता है। आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप उसको NTFS या HFS plus में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा जो सिस्टम है विंडोज ओएस का है, तो ये जो Tutorial है विंडोज यूजर के लिए। तो चलिए अब हम लैपटॉप के स्क्रीन पर स्विच करते हैं। तो दोस्तों, अब आप मेरे लैपटॉप के स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं मेरा विंडोज 10 का ऑपरेटिंग सिस्टम है। यहाँ पे मैंने this PC यानी कि my computer का विंडो ओपन कर चुका हूँ, जहाँ पे मेरा ड्राइव का पार्टीशन भी आप देख पा रहे हैं, सी ड्राइव, डी ड्राइव और ई ड्राइव। यहाँ पे मैंने किसी भी एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव को कनेक्ट नहीं किया है। यहाँ पे हम एक कमांड को यूज़ करते हैं, उसके लिए मैं यहाँ पे नोटपैड ओपन कर रहा हूँ। आप देख पा रहे हैं वो command D I S K M G M T dot M S C. इसको यूज़ करके आप किसी भी हार्ड ड्राइव को format कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको कॉपी करते हैं और इसको हम रन का जो एप्लीकेशन है वहाँ पे पेस्ट करते हैं। उसके लिए हम जाते हैं सर्च टूल में, वहाँ पे हम टाइप करते हैं रन। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं रन का एप्लीकेशन, वहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये विंडो ओपन हो चुकी है। यहाँ पे हम उसको पेस्ट कर देते हैं उस कमांड को और यहाँ पे हम उसको ओके कर देते हैं नीचे। उसके बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हैं डिस्क मैनेजमेंट का विंडो ओपन हो चुकी है। तो यहाँ पे हम इस नोटपैड को क्लोज कर देते हैं और इस डिस्क मैनेजमेंट विंडो को थोड़ा ड्रैग करके राइट साइड पे रखते हैं।
अब देखिए मेरे सिस्टम में जो पार्टीशन है C drive, D drive, E drive, वो पार्टीशन आप इस डिस्क मैनेजमेंट विंडो में भी देख पा रहे हैं। देखिए C drive, D drive, E drive, और यहाँ पे इस डिस्क मैनेजमेंट विंडो में आप जो पार्टीशन देख पा रहे हैं C drive, D drive, E drive के नीचे देखिए वहाँ पे फाइल सिस्टम भी मेंशन किया गया है। ये है C drive N T F S, D drive भी NTFS है, ई ड्राइव भी NTFS है। अब मेरा जो एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है seagate का backup plus portable five T B capacity का, उसको मैं अभी सिस्टम के साथ कनेक्ट कर रहा हूँ। मेरा जो एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है वो जी ड्राइव में डिटेक्ट हो चुका है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। और इस डिस्क मैनेजमेंट विंडो में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी डिटेक्ट हो चुका है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं Backup प्लस और यहाँ पे जी ड्राइव लिखा हुआ है। और यहाँ पे देखिए E X F A T file system लिखा गया है। जब आप seagate हार्ड ड्राइव परचेज करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट उस format में ही होता है। अगर आप NTFS format में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप माउस को रख के यहाँ पे राइट क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे देखिए format लिखा हुआ है, उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए और इस तरह की एक विंडो ओपन होगी। और यहाँ पे देखिए फाइल सिस्टम, उसके सामने जो है N T F S E X F A T, तो आप NTFS को सेलेक्ट कर लीजिए, ओके कर दीजिए। बस आपका जो एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है वो NTFS format में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर आप फ्यूचर में कभी भी उस NTFS file system को फिर से E X F A T ex FAT file system format में कन्वर्ट करना चाहते हो तो सेम वही प्रोसेस है, यही प्रोसेस है। यहाँ पे यहाँ पे फिर से आप माउस को रख के राइट क्लिक करके इस तरह एक विंडो ओपन होगी जहाँ पे फाइल सिस्टम है, वहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए, एक्स फैट को सेलेक्ट कर लीजिए, ओके कर लीजिए। इस तरह आप आपका जो हार्ड ड्राइव है उसको format कर सकते हैं। फिलहाल मेरा जो एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है यहाँ पे मैं उसको कुछ format नहीं कर रहा हूँ, उसको मैं by default ex FAT file system में ही रहने देता हूँ, क्योंकि मेरा हार्ड ड्राइव में बहुत डाटा है, मैं बाद में कर लूँगा। आपको कैसी करनी है वो प्रोसेस ही मैं यहाँ पे बताया, आप उस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं अगर आप अपने हार्ड ड्राइव को format करना चाहते हैं। अब इस tool kit के बारे में देखते हैं। अगर आप seagate का अकाउंट क्रिएट नहीं किए तो कर लीजिए, अगर आप प्रोडक्ट को रजिस्टर नहीं किए तो वो भी कर लीजिए। ये जो Backup है दो प्रकार के होते हैं, एक है मैनुअल Backup, दूसरा ऑटोमेटिक Backup. मैनुअल Backup में आप सीधा आपका जो एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है उसको आपके सिस्टम के साथ कनेक्ट कर लीजिए। आपके सिस्टम में जो फाइल्स है उसको drag and drop, cut and paste या कॉपी पेस्ट करके मैनुअली आपके हार्ड ड्राइव में डाल दीजिए। ये है मैनुअल Backup. ऑटोमेटिक Backup में आपका जो एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव और आपका जो पीसी, इन दोनों के बीच में ये tool kit एक इंपॉर्टेंट यानी कि की रोल प्ले करता है। इस tool kit में कुछ फीचर्स यानी कि Activities Plans भी होते हैं। वो फीचर्स एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव के मॉडल के ऊपर भी डिपेंड होते हैं। कुछ एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव के मॉडल में एक फीचर ज़्यादा भी हो सकता है, कुछ एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव के मॉडल में एक फीचर कम भी हो सकता है। तो यहाँ पे हम tool kit को कैसे डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है, उसका एक लेआउट, उसका कुछ फीचर्स हम यहाँ पे लैपटॉप के स्क्रीन पर देखते हैं।
जब आप इस Seagate external hard drive को ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको इस तरह की तीन चीज़ें उसमें दिखाई देगी। जो फर्स्ट वन है वो एप्पल यानी कि मैक ऑपरेटिंग सिस्टम का एप्लीकेशन है वो, दूसरा जो है विंडोज़ के लिए वो एप्लीकेशन है, तीसरा जो है एक डॉक्यूमेंट है। तो बीच में जो विंडोज़ का एप्लीकेशन है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं स्टार्ट here win लिखा गया है, उसको हम यहाँ पे ओपन करते हैं। उसके बाद इस तरह की एक seagate का वेब पेज ओपन होगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, आप चाहे तो रजिस्टर भी कर सकते हैं। रजिस्टर का जो प्रोसेस है वो मैं पहले एक वीडियो में आपको बता चुका हूँ, आप चाहे तो वो वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रजिस्टर को स्किप करके यहाँ पे देखिए प्रोटेक्ट योर डाटा है, उसको मैं क्लिक कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं डाउनलोड का ऑप्शन है। तो यहाँ पे tool kit का जो सॉफ्टवेयर है वो आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको डाउनलोड कर देते हैं। तो नीचे आप देख पा रहे हैं डाउनलोड हो रहा है वो सॉफ्टवेयर। तो इस सॉफ्टवेयर को आप इंस्टॉल कर लीजिए आपके सिस्टम में। और यहाँ पे देखिए जो विंडो ओपन हुआ है seagate का, यहाँ पे नीचे देखिए I accept the terms and condition दिया गया है, आप उसको टिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए कंटिन्यू है, वहाँ पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये वो सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन हो रहा है सिस्टम में। इंस्टॉलेशन होने के बाद यहाँ पे देखिए एक वेलकम का मैसेज आया हुआ है, तो यहाँ पे आप गॉट इट कर दीजिए। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं tool kit का विंडो ओपन हो चुका है। अगर आप इस tool kit को क्लोज करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो इंटू मार्क दिया गया है उसको आप अगर क्लिक करेंगे तो आप उस विंडो को क्लोज कर पाएंगे। यहाँ पे डेस्कटॉप के ऊपर भी आप देख पा रहे हैं एक शॉर्टकट है tool kit का, अगर वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो tool kit को आप ओपन कर पाएंगे, नहीं तो आप नीचे जो टास्क बार में जो शॉर्टकट है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं उसको अगर आप क्लिक करेंगे तो भी आप इस तरह tool kit को ओपन कर पाएंगे। इस tool kit के विंडो में फर्स्ट रो में आप देख पा रहे हैं आपका जो seagate का एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव आपके सिस्टम के साथ कनेक्टेड है उसका डिटेल्स यहाँ पे शो कर रहा है Backup प्लस पोर्टेबल के नाम से, और यहाँ पे उस एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव का कैपेसिटी भी मेंशन्ड है और नीचे उस एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव में कितना फ्री स्पेस है वो भी यहाँ पे मेंशन्ड है। अगर आप यहाँ पे माउस के साथ एक बार क्लिक कर देंगे इसके ऊपर तो यहाँ पे आप देख पाएंगे आपका जो एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है वो किस फाइल format में है वो यहाँ पे शो कर रहा है। तो फिर से हम जाते हैं बैक और यहाँ पे देखिए नीचे तीन फ्यूचर्स आप देख पा रहे हैं, एक है Backup, दूसरा restore, तीसरा mirror. इन तीनों को आप Backup प्लान भी कह सकते हैं। तो पहले हम इस Backup फ्यूचर को देखते हैं। यहाँ पे आप दो ऑप्शंस देख पा रहे हैं, एक है Custom, दूसरा Backup नाउ। अगर आप इस Backup नाउ को सेलेक्ट करेंगे तो tool kit ऑटोमेटिकली खुद ही seagate के एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव में एक फोल्डर क्रिएट कर लेती है tool kit के नाम से। जो भी Backup होगा उस फोल्डर पे ही सेव होगा। जब आप फर्स्ट टाइम इस Backup नाउ को सेलेक्ट करेंगे तो आपके सिस्टम में जितने भी आपका पर्सनल फाइल या डाटा वो सब उसी फोल्डर में सेव हो जाएगा। जब आप सेकंड टाइम इस Backup नाउ को सेलेक्ट करेंगे तो पहले जो Backup लिए थे उसके बाद आप सिस्टम में जो भी चेंजेस किए, ऐड किए या मॉडिफिकेशन किए, सिर्फ उसी डाटा का ही Backup होगा उस फोल्डर में। तो यहाँ पे आपका टाइम भी सेव हो रहा है और यहाँ पे आपका हार्ड ड्राइव का स्पेस भी बचत हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए एक एग्जाम्पल बेसिस पे मैं यहाँ पे Backup नाउ को सेलेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पे एक मैसेज पॉपअप हुआ है, नीचे आप देख पा रहे हैं Backup प्लान क्रिएटेड। अभी ये Backup स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे आप स्टेटस बार भी देख पा रहे हैं। यहाँ पे देखिए backup all files to backup plus continuously लिखा हुआ है। अब हम यहाँ पे मेरा जो एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है वहाँ पे भी हम चेक करते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरा एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव में tool kit के नाम से एक फोल्डर क्रिएट हो चुका है और यहाँ पे देखिए उसके अंदर Backup के नाम से एक फोल्डर है जहाँ पे आपका जो डाटा है वो सब उसी फोल्डर पे सेव होगा। अगर आप इस Backup को pause करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए एक pause का ऑप्शन है, उसको अगर आप सेलेक्ट कर देंगे तो आपका जो Backup है वो pause हो जाएगी। फिर से आप उसको स्टार्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए resume का ऑप्शन है, वहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप कुछ एडिटिंग करना चाहते हैं तो पहले इसको pause कर लीजिए। यहाँ पे आप एडिट भी कर सकते हैं। इस तरह की एक विंडो ओपन होगी, इसको मैं यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ। और यहाँ पे देखिए तीन डॉट्स आप देख पा रहे हैं। इस तीन डॉट पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए रिपोर्ट का एक ऑप्शन है। अगर आप इस रिपोर्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो रिसेंट जो भी हार्ड ड्राइव में आप एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव में जो चेंजेस किए हैं वो आप यहाँ पे देख पाएंगे। और यहाँ पे देखिए फिर से मैं इस तीन डॉट पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए डिलीट का एक ऑप्शन है, उसके ऊपर अगर मैं क्लिक कर देता हूँ तो जो Backup अभी आपने शुरू किए थे उसको आप इस तरह डिलीट भी कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए Backup प्लान डिलीटेड एक मैसेज आ गया मुझे। यहाँ पे देखिए अगर मैं इस Custom ऑप्शन पे सेलेक्ट करता हूँ इस तरह की एक विंडो ओपन होगी। यहाँ पे भी आप दो ऑप्शंस देख पा रहे हैं, एक है basic, दूसरा advanced. अगर आप basic पे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आप स्पेसिफिक फाइल्स को सेलेक्ट करके सिर्फ उसी फाइल को आप Backup में ले सकते हैं। सपोज मुझे सिर्फ यहाँ पे वीडियो फाइल ही चाहिए तो पहले इस टिक मार्क को हटा देता हूँ, ये जो वीडियो के सामने जो बॉक्स है वहाँ पे टिक करता हूँ, उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट Backup कर दूंगा तो वो स्पेसिफिक वीडियो फाइल ही Backup होगा। अगर आपको यहाँ पे और भी ऑप्शंस चाहिए तो यहाँ पे आप नेक्स्ट में जा सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हार्ड ड्राइव का स्पेस भी यहाँ पे दिखा रहा है। फिर से मैं नेक्स्ट में जाता हूँ। यहाँ पे आप डिफाइन कर सकते हैं किस तरह की Backup आपको चाहिए। अगर आपको Continuously Backup चाहिए तो Continuously सेलेक्ट करके स्टार्ट Backup कर दीजिए। अगर आपको hourly Backup चाहिए तो इस तरह आप सेलेक्ट कर लीजिए hourly, यहाँ पे टाइम सेट कर लीजिए, स्टार्ट Backup कर लीजिए। अगर आपको daily चाहिए तो यहाँ पे daily सेलेक्ट करके यहाँ पे स्टार्ट टाइम सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद स्टार्ट Backup कर लीजिए। अगर आपको weekly चाहिए तो वीक में किस दिन में आपको चाहिए यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए, किस टाइम पे आपको स्टार्ट होना है वो यहाँ पे सेलेक्ट करके स्टार्ट Backup कर दीजिए। अगर आप monthly लेना चाहते हैं monthly सेलेक्ट करके यहाँ पे किस मंथ में चाहिए वो यहाँ पे सेलेक्ट करके स्टार्ट टाइम यहाँ पे सेलेक्ट करके यहाँ पे स्टार्ट Backup कर लीजिए।
और यहाँ पे देखिए एक snapshot का ऑप्शन। snapshot जो है कि एक सिस्टम का फुल यानी कि एंटायर Backup है। आप जितने बार snapshot को सेलेक्ट करेंगे उतने बार ईच टाइम सिस्टम का फुल Backup होगा वहाँ पे। तो यहाँ पे हम फिर से बैक में जाते हैं। बैक में जाने के लिए यहाँ पे देखिए एक एरो मार्क है, उसको हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं। फिर से हम जाते हैं बैक। अब देखते हैं इस advanced ऑप्शन को। इस advanced ऑप्शन को अगर आप क्लिक करते हैं तो इस तरह की एक विंडो ओपन होगी। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरे सिस्टम का पार्टीशन और ड्राइव्स, जैसे कि C drive, D drive, E drive. अगर आप किसी एक ड्राइव का Backup लेना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल डी ड्राइव का Backup लेना चाहते हैं तो डी ड्राइव को सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद स्टार्ट Backup कर देंगे तो एंटायर डी ड्राइव का आप Backup ले पाएंगे। अगर आप ई ड्राइव को Backup लेना चाहते हैं, ई ड्राइव को सेलेक्ट कर लीजिए, नीचे जो स्टार्ट Backup है उस पर क्लिक कर दीजिए, आप एंटायर ई ड्राइव का Backup ले पाएंगे। अगर आप डी ड्राइव में किसी एक पर्टिकुलर फोल्डर को ही Backup में लेना चाहते हैं तो इस तरह आप सेलेक्ट कर लीजिए। और इस लेफ्ट विंडो में देखिए डी ड्राइव के नीचे यहाँ पे बहुत सारे फोल्डर्स है, तो पहले इसको डीसेलेक्ट कर लीजिए। कौन सा फोल्डर आपको चाहिए उस पर्टिकुलर फोल्डर को आप सेलेक्ट कर लीजिए, वहाँ पे टिक मार्क कर दीजिए, इस तरह आपको दिखाई देगी। उसके बाद यहाँ पे आप स्टार्ट Backup कर देंगे तो उस पर्टिकुलर फोल्डर को ही आप Backup में ले सकते हैं। और यहाँ पे और भी ऑप्शंस आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे देख पा रहे हैं आप हार्ड ड्राइव में कितना स्पेस है, फ्री स्पेस। फिर से जाइए नेक्स्ट। यहाँ पे मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ ये जो प्रोसेस, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं Continuously या hourly, daily, weekly, monthly snapshot. उसके बाद स्टार्ट Backup करेंगे तो वहाँ पे आपका Backup स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे फिर से हम बैक में जाते हैं, मेन मेनू में आते हैं tool kit का। अब ये जो दूसरा फीचर restore को देखते हैं तो इस restore के ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं Backup टू Backup पोर्टेबल लिखा हुआ है। एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव में Backup लेने के बाद अगर आपके सिस्टम में आप किसी भी एक पर्सनल फाइल या डाटा को आप जानबूझ के या अनजाने में डिलीट कर चुके हैं, फिर से आप उस फाइल को चाहते हैं तो आप इस restore का ऑप्शन चूज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए Backup टू Backup पोर्टेबल को आप सेलेक्ट कर देंगे तो यहाँ पे आप पर्टिकुलर फाइल को सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद नेक्स्ट कर लीजिए, फिर से नेक्स्ट, तो वो जो फाइल है वहाँ पे फिर से सिस्टम में restore हो जाएगी। तो इस विंडो को हम यहाँ पे क्लोज करते हैं। फिर से हम यहाँ पे बैक में जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए mirror का एक ऑप्शन है, इस प्लान को हम देखते हैं। जब आप इस mirror फीचर को सेलेक्ट करेंगे तो आपका जो seagate का एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है वहाँ पे ऑटोमेटिकली एक फोल्डर क्रिएट होगा mirror के नाम से। ठीक उसी तरह आपके पीसी में भी एक फोल्डर क्रिएट होगा ऑटोमेटिकली mirror के नाम से। तो यहाँ पे एक तरफ पीसी, दूसरे तरफ एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव, दोनों तरफ एक एक फोल्डर क्रिएट होंगे mirror के नाम से। जो भी Backup आप लेंगे mirror प्लान से तो वो Backup एक कॉपी आपके सिस्टम में होगा, दूसरा एक कॉपी आपके एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव में भी होगा। ये है mirror प्लान का फायदा। तो देखिए एक एग्जाम्पल बेसिस पे मैं इस mirror प्लान को सेलेक्ट कर रहा हूँ तो आपको इस तरह की एक विंडो दिखाई देगी। इसमें भी Custom है और mirror नाउ है। तो यहाँ पे मैं mirror नाउ को सेलेक्ट करूँगा।
तो आपको इस तरह एक मैसेज पॉपअप होगी, न्यू mirror फोल्डर क्रिएटेड। यहाँ पे आप देख सकते हैं पीसी और यहाँ पे ड्राइव लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जब मैं माई पीसी को सेलेक्ट कर रहा हूँ तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरे सिस्टम का ये mirror फोल्डर है, ये इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। अब मैं इस ड्राइव को सेलेक्ट कर रहा हूँ, देखिए इसको क्लिक करूँगा तो ये जो फोल्डर है ये एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव का mirror फोल्डर है। इसको मैं इस तरह आपको दिखाऊंगा। देखिए मेरा जो एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव है, देखिए यहाँ पे अगर मैं क्लिक कर रहा हूँ, इस tool kit को फिर से क्लिक कर रहा हूँ, देखिए एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव में mirror का एक फोल्डर क्रिएट हुआ है, आप देख पा रहे हैं। अब मैं मेरा पीसी में भी आपको दिखाऊंगा, तो सी ड्राइव में यूजर्स में जाएंगे तो यहाँ पे देखिए होम पीसी, उसमें देखिए यहाँ पे mirror का फोल्डर क्रिएट हुआ है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दोनों तरफ mirror का फोल्डर क्रिएट हुआ है। तो इन दोनों में किसी भी एक mirror फोल्डर में अगर मैं एक फाइल को कॉपी करके पेस्ट करता हूँ, फॉर एग्जांपल मेरे पीसी का जो mirror फोल्डर है उसको ओपन करते हैं, यहाँ पे एक फाइल को मैं यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ। देखिए यहाँ पे मेरे पीसी का mirror फोल्डर में एक फाइल को कॉपी किया, तो एक सेकेंड के बाद जब आप इस ड्राइव का जो mirror फोल्डर ओपन करेंगे, मतलब एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव का mirror फोल्डर ओपन करेंगे, तो ये फाइल भी वहाँ पे एक कॉपी होगी। यहाँ पे देखिए मैं इस ड्राइव को सेलेक्ट किया, ये है एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव का mirror फोल्डर। यहाँ पे भी उस फाइल का एक कॉपी देख पा रहे हैं, ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ चुका है। इस तरह आप इस mirror प्लान को यूज कर सकते हैं। तो इसको हम यहाँ पे क्लोज कर देते हैं। यहाँ पे देखिए इस थ्री डॉट में अगर मैं क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे pause भी कर सकते हैं इस प्लान को। यहाँ पे देखिए एडिट है, एडिट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जो mirror फोल्डर है पीसी में आपके मुताबिक आप क्रिएट कर सकते हैं, किस फोल्डर में किस ड्राइव में आपको वो फोल्डर चाहिए उस तरह आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। फिर से जाते हैं बैक, इस थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं। अगर आप इस प्लान को, mirror प्लान को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करके इसको डिलीट भी कर सकते हैं इस तरह। यहाँ पे देखिए मैसेज पॉपअप हो गया है, mirror प्लान डिलीटेड। तो इसको हम यहाँ पे क्लोज करते हैं। अगर आप इस Custom पे क्लिक करेंगे तो आप कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे भी आप देख पा रहे हैं पीसी में आप कहाँ पे mirror का फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं वो पाथ यहाँ पे सेलेक्ट करके आप उसको क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएट करके वहाँ पे mirror का Backup ले सकते हैं। अगर आप seagate के one touch ultra touch external hard drive use कर रहे हैं तो यहाँ पे और एक फीचर यानी कि प्लान आपको नज़र में आएगी, वो है seagate secure, जहाँ पे आपका जो हार्ड ड्राइव है उस हार्ड ड्राइव के पीछे बैक से P S I D number होता है, फिजिकल सिक्योरिटी आइडेंटिफिकेशन नंबर। उस नंबर को देख के आप एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव में पासवर्ड भी क्रिएट कर सकते हैं, पासवर्ड को चेंज भी कर सकते हैं, एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव को आप लॉक अनलॉक भी कर सकते हैं, सिक्योरिटी एनेबल डिसेबल भी कर सकते हैं और उस एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव में यूजर एक्सेस भी दे सकते हैं, सिंगल यूजर या मल्टी यूजर का एक्सेस भी दे सकते हैं। तो फिलहाल मेरे हार्ड ड्राइव में वो फीचर नहीं है।
तो दोस्तों, मैं पिछले एक वीडियो में seagate का Account Creation, Product Registration के बारे में बताया था। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहां पे आप चेक कर सकते हैं। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, पास में जो घंटी बटन है, बेल आइकन है, उसे भी दबा दीजिए ताकि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तुरंत आप तक नोटिफिकेशन आ जाएगा। अगर आप कुछ कमेंट करना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। आपका दिन शुभ हो। Stay safe and stay healthy.